हेलो फ्रेंड्स, तो इस इस वीडियो में हम जानेंगे Licentiate exam के बारे में, Licentiate associate and fellowship exam के बारे में कि ये प्रोफेशनल एग्ज़ाम होते क्या हैं, क्यों ज़रूरी हैं, क्यों करना चाहिए, क्यों लोग कर रहे हैं और क्या बेनिफिट है insurance exam के, हमारे लिए बेनिफिट है या नहीं है। तो बेनिफिट मेनली इस वीडियो में वो जानेंगे और साथ ही इस वीडियो में हम आपको पता भी लगेगा कि हाँ जी इसका रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, कि रजिस्ट्रेशन के बारे में इंफॉर्मेशन, पासिंग मार्क्स कितने हैं, ठीक है, कौन से कौन से सब्जेक्ट हैं क्लियर करने पड़ते हैं। तो पूरी इन्फॉर्मेशन है insurance प्रोफेशनल एग्जाम की, ठीक है। प्रोफेशनल एग्जाम अभी क्या है, Licentiate, Associate एंड fellowship, ये जो insurance के एग्जाम है, ठीक है। तो उसके बारे में फुल डिटेल है इस वीडियो में, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। अच्छा, शुरू करने से पहले ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इसमें मैंने लिखा है professional exam by triple I. तो ये ट्रिपल आई क्या है, आई आई आई। तो आई आई ए की फुल फॉर्म है वो है insurance institute of India. कोई भी जानकारी चाहिए आपको इस मतलब प्रोफेशनल एग्जाम के बारे में, Licentiate, Associate या fellowship, कोई भी जानकारी चाहिए तो आपको इस वेबसाइट सॉरी इस insurance institute of India की वेबसाइट से मिल जाएगी। ये है इसकी वेबसाइट, ठीक है। तो पहले ही जो मैं अभी बता भी रहा हूँ तो मैंने भी इस वेबसाइट से ही उठाया है, ठीक है। ठीक है, चलो ये मैंने अभी इसलिए बताया कि ये आपके लिए ज़रूरी है, आपको इसको माइंड में रखना है कि ये हम हमें कोई भी एक्टिविटी करनी है, कोई भी चीज़ करनी है तो इस वेबसाइट से है। इस वेबसाइट का भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप डायरेक्ट क्लिक करो, वहाँ पे जाओ, रजिस्ट्रेशन भी वहीं पे होगा, सब कुछ जो भी रहेगा इस प्रोफेशनल एग्ज़ाम के बारे में वो चीज़ इस पूरी वेबसाइट, इस वेबसाइट पे पूरा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, ठीक है, कैसे रजिस्ट्रेशन है, सब कुछ, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। तो हमारे तीन एग्जाम है, professional, licentiate, associate and fellowship. तो तीन एग्जाम है, तो तीनों एग्जाम का मतलब अलग-अलग क्राइटेरिया है, पासिंग क्राइटेरिया सब कुछ अलग-अलग है। बट जो मेन चीज़ है इसमें, तो जो मेन चीज़ समझने वाली है इसमें वो है कि ये सबसे पहले हमारे लिए ये क्यों इम्पोर्टेंट है, वाई इट इज़ इम्पोर्टेंट. तो क्यों इम्पोर्टेंट है, तो सबसे बड़ा, सबसे जो पहला रीज़न है भी हाँ जी ये क्यों इम्पोर्टेंट है, वो है हमारा प्रमोशंस। प्रमोशंस कैसे प्रमोशंस, जो ऑलरेडी insurance कंपनी में कर काम कर रहे हैं। अभी देखो दो टाइप की insurance कंपनी है हमारे यहाँ पे, तो life insurance and general insurance है। तो जो life insurance में काम कर रहे हैं ऑलरेडी, जो general insurance में ऑलरेडी पहले से ही काम कर रहे हैं, उनके लिए बेनिफिट क्या है कि उनकी प्रमोशन हो सकती है थ्रू दीज examinations. कैसे कैसे इनका कुछ क्राइटेरिया है कि हाँ जी पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, और ये अगर आपके ये एग्ज़ाम भी क्लियर है तो आप डायरेक्ट मैनेजर पे चले जाओगे, असिस्टेंट मैनेजर बन जाओगे या कुछ ऐसा, ठीक है। तो लाइफ और general insurance में ऐसा ही है। अगर आपको एक तो पहले एक तो insurance इंडस्ट्री की और इंफॉर्मेशन और नॉलेज आएगी अगर आप इन एग्ज़ाम को दोगे, और प्लस आपको क्या बेनिफिट होगा कि हाँ जी आपकी प्रमोशन हो जाएगी।
तो ये इसका बेनिफिट है सबसे पहला सबसे पहला कि हाँ जी, अगर life insurance में काम कर रहे हो तो आपकी प्रमोशन हो सकती है, प्रमोशन होगी तो सैलरी भी बढ़ेगी ऑब्वियस। तो इसीलिए लोग ये ये एग्ज़ाम भी करते हैं, ठीक है। अभी सेकंड पॉइंट है, कहते हैं ये जो एग्ज़ाम है प्रोफेशनल, इसको ये तीनों एग्ज़ाम है ना, licentiate, associate एंड fellowship, इनको प्रोफेशनल एग्ज़ाम बोलते हैं। तो अभी ये प्रोफेशनल एग्ज़ाम का क्या बेनिफिट है, कहते हैं एक तरीका है a way to enter in the insurance industry. कोई बंदा फ्रेशर है उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है कि हाँ जी उसका उसके लिए एक ज़रिया बन जाता है insurance कंपनी में एंटर होने का। क्यों? क्योंकि उसको full information मिल जाती है insurance इंडस्ट्री की। तो ये एग्ज़ाम है give the full information about the insurance industry. तो ये उन उस बंदे को full information देंगे insurance इंडस्ट्री की कि हाँ जी insurance इंडस्ट्री होती क्या है, कैसे रेगुलेट होती है, कौन से कौन से उसके आ, कितने तरह की insurance है, क्या उसमें एड ऑन कवर्स हैं, सब कुछ, ठीक है। कौन कौन बंदा कैसे काम कर रहा है, सर्वेयर कैसे कर रहा है, थर्ड पार्टी कैसे कर रहा है, तो और कौन से कौन से रूल हैं, कौन सा रूल कब आया, तो सारी इन्फॉर्मेशन हमें licentiate, associate and fellowship exam के थ्रू मिल जाएगी, ठीक है। प्रीमियम कैलकुलेशन इवन यहाँ तक भी सब कुछ सब कुछ यहाँ इसमें इसमें एग्जामिनेशन में है, ठीक है। तो ये एक बहुत बढ़िया तरीका है insurance कंपनी में एंटर होने का। सपोज मैं अभी फ्रेशर हूँ और अ, मैं अभी insurance कंपनी में जाता हूँ कि अभी मेरी सिलेक्शन हो जाए, तो वो मेरे को सिलेक्ट क्यों करेंगे, क्योंकि मेरे को तो ऑलरेडी कुछ पता ही नहीं है insurance इंडस्ट्री के बारे में, ठीक है। तो वो मेरे को रखेंगे नहीं। अगर मेरे को पता हो कि insurance होती क्या है तो मैं इंटरव्यू भी क्रैक कर लूँगा, ठीक है। एक तरीका है, ठीक है, बहुत बढ़िया ये प्लेटफॉर्म है, ठीक है। क- और इंश- सबसे बढ़िया इंडस्ट्री है जो insurance इंडस्ट्री है, ठीक है। और तीसरा पॉइंट है हमारा गवर्नमेंट जॉब। तो गवर्नमेंट क्या करती है, जो सरकारी insurance कंपनी होती है उसमें भी कई जगह पे अ, सरकारी जॉब निकलती रहती है इन एग्जाम के बेस पे। वो बोलते हैं कि हाँ जी उनको Licentiate क्लियर्ड एग्जाम है जो कैंडिडेट है वो चाहिए, या associate क्लियर्ड जिसने associate क्लियर किया है या fellowship क्लियर किया है वो उनको डायरेक्ट वो डायरेक्ट भी मैनेजर लग जाता है। कुछ गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं, तो ये उनके लिए भी बेनिफिट है। अच्छा, आप ये खुद भी सर्च करना, आप Licentiate है या associate या fellowship, गूगल में जाना, Licentiate/Associate या fellowship कुछ भी लिखना, तो और उसमें लिखना गवर्नमेंट जॉब, तो आपको आपके डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा कि हाँ जी नीचे पढ़ोगे ना, तो मतलब गूगल में नीचे जाके पढ़ोगे कि हाँ जी उसको आपको पुरानी जॉब वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि हाँ जी 2017 में या 2019 में या 2021 या अभी अभी जॉब वैकेंसी आगे आ रही है Licentiate की, ठीक है। तो डायरेक्ट गवर्नमेंट वो भी मिल जाती है आपको, तो ये बहुत बेनिफिट है। अच्छा, ये मैंने बोला ना way to enter in insurance industry. Insurance industry में चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट सेक्टर हो, तो वो आप कहीं पे भी आपको जॉब मिल सकती है, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा insurance इंडस्ट्री का मतलब बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है, अगर आप एंटर करना चाहते हो तो सबसे बेस्ट है ये, मतलब ये तरीका है लाइसेंस associate या fellowship का।
अभी थोड़ा सा हम ये जान लेते हैं प्रोफेशनल एग्जाम के बारे में, तो होता क्या है। तो ये तीन लेवल में होता है। फर्स्ट होता है लेवल एस Licentiate exam, तो दूसरा लेवल होता है Associate एग्ज़ाम, तो तीसरा लेवल होता है fellowship एग्ज़ाम। तो ये अ, नीचे से ऊपर की ओर जाएगा, मीन्स आप Licentiate क्लियर करोगे तभी एलिजिबल होगे आप Associate एग्ज़ाम करने के लिए, Associate एग्ज़ाम क्लियर करोगे तो आप fellowship एग्ज़ाम करने के लिए क्लियर, मतलब तभी आप fellowship के लिए बैठ सकते हो एग्ज़ाम देने के लिए, ठीक है। इसको डिटेल में, इस, इस कंसेप्ट को हम डिटेल में समझते हैं कि कैसे करेंगे। तो ये पूरा कंसेप्ट है। अभी इसमें 60 क्रेडिट पॉइंट चाहिए Licentiate exam क्लियर करने के लिए, सर्टिफिकेट के लिए। अभी ये 60 क्रेडिट क्या है, क्रेडिट क्या होता है? इन्होंने क्या किया है कि एक सब्जेक्ट को कुछ क्रेडिट दे दिए गए हैं कि हाँ जी ये सब्जेक्ट अगर आप क्लियर करते हो तो आपको इतने क्रेडिट मिलेंगे। तो उस केस में क्या होता है कि हाँ जी, आ, तो अभी मिनिमम आई थिंक यहाँ पे ना 20 क्रेडिट का एक सब्जेक्ट है। तो अभी देखो 20 क्रेडिट का एक सब्जेक्ट है तो आपको तीन सब्जेक्ट क्लियर करने होंगे Licentiate exam में। तो हमारा Licentiate exam में तीन सब्जेक्ट हैं जिन, ठीक है, तो 20 क्रेडिट का एक प्लस 20 प्लस 20 प्लस 20 तो चा-, 60 हो गए, तो 60 क्रेडिट पॉइंट चाहिए Licentiate exam करने के लिए। और associate डिप्लोमा के लिए, Associate एग्ज़ाम के लिए हमें 250 क्रेडिट चाहिए पास होने के लिए मिनिमम, ये मिनिमम, मैक्सिमम जितने मर्जी ले लो आप। तो 250 क्रेडिट पॉइंट चाहिए पास होने के लिए, यानी कि, अ, देखो, अ, ये अभी टू, 250 क्रेडिट पॉइंट में क्या है, 60 ये लिखा है including the credit points at the licentiate level. 60 credit point आपको वही मिल जाएंगे, यानी कि तीन सब्जेक्ट क्लियर करें हैं आपको तीन और करने की ज़रूरत नहीं है, तो 60 वही क्रेडिट मिल गए, प्लस 190 आपको और चाहिए, और आपको टोटल करने हैं 250, 250 टोटल क्रेडिट पॉइंट करने हैं, तो आपका एसोसिएटशिप डिप्लोमा वो भी क्लियर हो जाएगा। और fellowship अगर 250 क्रेडिट पॉइंट मिल गए तो आप fellowship डिप्लोमा के लिए एलिजिबल हो जाओगे। तो ठीक है, तो आपको अभी fellowship अगर पास करना है तो आपको 490 क्रेडिट, 490 क्रेडिट पॉइंट चाहिए। और जो आपने पहले अर्न किए हैं, जो पहले आपने प्राप्त किए हैं 250 क्रेडिट पॉइंट, वो भी इसमें जुड़ेंगे। तो 250 credit points plus 240 credit point is equal to 290, तो यानी कि 250 प्लस 240, तो ये प्लस करेंगे तो आपको मतलब मिनिमम, अ, 240 क्रेडिट पॉइंट के और सब्जेक्ट चाहिए, तो टोटल आपने 490 क्रेडिट पॉइंट करने हैं और आपका ये क्लियर हो जाएगा पूरा प्रोफेशनल एग्जाम, ठीक है। तो पहले आपको Licentiate क्लियर करना पड़ेगा, 60 पॉइंट चाहिए, एसोसिएटशिप क्लियर करनी पड़ेगी तो 250 चाहिए, और अगर fellowship क्लियर करना चाहते हो तो 490, 490 क्रेडिट पॉइंट चाहिए, तो आपका ये क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अभी हम डिटेल में जाएंगे Licentiate exam के, Licentiate exam के बारे में। तो हमसे पहला जो पॉइंट है, ठीक है, तो इस, ये मैंने पहले भी थोड़ा सा बता दिया है, तो हमें पास करने के लिए three exam, three exam, sorry, three subject देने पड़ेंगे। तो वो हर एक सब्जेक्ट ट्वेंटी क्रेडिट का होगा, twenty plus twenty plus twenty तो साठ, यानी कि साठ क्रेडिट पॉइंट का क्रेडिट का Licentiate exam है और तीन सब्जेक्ट हमें देने हैं, पास करने होंगे। तो इसमें पास, पासिंग मार्क्स कितने हैं, तो पासिंग मार्क्स सिक्सटी है। तो यानी कि Licentiate exam क्लियर करने में हर एक सब्जेक्ट मीन्स के एक सब्जेक्ट ट्वेंटी क्रेडिट का है, ठीक है, अगर ट्वेंटी क्रेडिट का, ट्वेंटी क्रेडिट का भी है तो हमें वो सब्जेक्ट पास करने के लिए सिक्सटी पॉइंट चाहिए। सिक्सटी पॉइंट क्या है, सौ क्वेश्चंस में हमारे साठ क्वेश्चन ठीक होने चाहिए, ठीक है। ये सौ क्वेश्चन का एग्जाम होगा, सौ क्वेश्चन में हमारे हंड्रेड क्वेश्चन का एग्जाम है, तो उसमें सिक्सटी क्वेश्चन, सिक्सटी मार्क्स चाहिए हमें पास, पास होने के लिए, पासिंग मार्क्स है। सपोज अगर मैंने एग्जाम दिया और मेरे फिफ्टी नाइन मार्क्स आ गए, फिफ्टी नाइन मार्क्स आए, फिर भी, आ, फिर भी उसमें क्या, उसमें क्या है कि मुझे पास होने के लिए अगर फिफ्टी नाइन भी आए तो भी मैं फेल है, तो मेरे को पास होने के लिए मिनिमम सिक्सटी पॉइंट चाहिए ही चाहिए एक सब्जेक्ट पास करने के लिए, ठीक है। तो अभी जो हमारा ये ना, अभी देखो Licentiate exam तो ठीक है, हमें पता लग गया कि Licentiate, Associate एंड fellowship है क्या और कैसे कैसे पास होगा। अभी हमारी जो insurance इंडस्ट्री है वहाँ में दो सेक्शन, सेक्टर हैं, एक तो है general insurance और दूसरा है life insurance. General insurance का अलग सिस्टम है और life insurance का अलग सिस्टम, अलग अलग उनकी पॉलिसीज़ हैं, ठीक है, एड ऑन कवर्स हैं, सब कुछ अलग है। तो इनका एग्ज़ाम भी अलग है। कैसे एग्ज़ाम है, पहले general insurance के बारे में हम जानेंगे, ठीक है। और ये दो एग्ज़ाम है, I C zero one principle of insurance, I C eleven practice of general insurance, ये दोनों कंपलसरी एग्ज़ाम है। एक सब्जेक्ट, सॉरी, ये दोनों कंपलसरी सब्जेक्ट हैं, एक सब्जेक्ट ट्वेंटी क्रेडिट का है, ठीक है, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी चालीस, ये दोनों चालीस क्रेडिट के दो एग्ज़ाम है और ये दोनों कंपलसरी हैं। अगर हम general insurance का Licentiate exam क्लियर करना चाहते हैं तो ये सब्जेक्ट हमारे पास होने ज़रूरी ही हैं, ठीक है, तभी हमें Licentiate का सर्टिफिकेट मिलेगा। और life insurance में ये दो सब्जेक्ट हैं, I C zero one principle of insurance, ये दोनों तो कॉमन है दोनों में, ये दूसरा सब्जेक्ट है, इनको अलग करता है आई सी जीरो टू, ये है प्रैक्टिस ऑफ life insurance. तो ये life insurance का सब्जेक्ट है, ये general insurance का, तो ये दोनों अगर life insurance का लाइसेंस सर्टिफिकेट चाहिए तो मिनिमम ये हम आ, आ, मतलब ये मैंडेटरी है, ये कंपलसरी है, ये ज़रूरी है, ये सब्जेक्ट क्लियर होने ही चाहिए। अगर general insurance का तो ये दोनों सब्जेक्ट होने चाहिए। अभी देखो दोनों ये ट्वेंटी क्रेडिट पॉइंट का है सब्जेक्ट, ये भी ट्वेंटी क्रेडिट का है, तो हमें आ, अभी हमारे हुए चालीस क्रेडिट, फोर्टी क्रेडिट। जो तीसरा सब्जेक्ट है वो होता है ऑप्शनल।
तो वो भी हमें ट्वेंटी क्रेडिट का चूज़ करेंगे तो हमारे टोटल टोटल फोर्टी क्रेडिट पॉइंट हो जाएंगे, ठीक है। तो मोस्टली क्या होता है, मोस्टली जो लोग होते हैं तो वो ज़्यादा I C forty regulation of insurance business, ये ट्वेंटी क्रेडिट पॉइंट का सब्जेक्ट है तो ये चूज़ करते हैं। ट्वेंटी का ये हो गया, ट्वेंटी का ये, ट्वेंटी का ये, तो हमारे सिक्सटी क्रेडिट पॉइंट हो गए। सपोज मेरा यहाँ पे अभी I C zero one principle of insurance clear हो गया, ये ट्वेंटी क्रेडिट का है, ठीक है, और I C fourteen regulation of insurance ये भी ट्वेंटी क्रेडिट का है, बट मेरा ये वाला सब्जेक्ट क्लियर नहीं हुआ आई सी जीरो टू, ये क्लियर हो गया, ये क्लियर हो गया, मेरे फोर्टी क्रेडिट हुए, ठीक है। और ये मानो सपोज मैंने एक और सब्जेक्ट भी ले लिया, हम ऑप्शनल है और भी ले सकते हैं, ठीक है, वो भी क्लियर कर लिया, बट ये दो मैंडेटरी हैं, इसको क्लियर करेंगे तभी Licentiate का सर्टिफिकेट इशू होगा, ठीक है। तो होपफुली ये क्लियर हो गया। यहाँ पे आगे चलते हैं, तो ये लास्ट हमारी स्लाइड है। तो इसमें क्या है कि Licentiate exam में हमें करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले सबसे पहले क्या करना है, हमें प्रोफाइल क्रिएट करना है, login I D I D account create करना है। ये कहाँ पे क्रिएट करना है, वही ट्रिपल आई की वेबसाइट में, जो सबसे सबसे पहले वाली स्लाइड में मैंने बताया, ठीक है। ट्रिपल आई वही इंपॉर्टेंट वेबसाइट है, तो वहीं पे करना है। तो प्रोफाइल एंड लॉगिन आईडी में भी एक और है, इसमें हमें पर्सनल इन्फॉर्मेशन बतानी है, हम हमारा नाम, पता, एड्रेस, कौन सी कंपनी में काम कर रहे हैं, कहाँ कर रहे थे, वो चीज़ पूरी इन्फॉर्मेशन। अगर हाँ, अगर हम insurance कंपनी में काम कर रहे हैं, insurance कंपनी की इंफॉर्मेशन और उनका कॉन्टैक्ट भी हमें देना पड़ता है, तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन वो होगी। प्रोफाइल पिक्चर भी अपलोड करनी होती है हमें अपने सिग्नेचर उस पर करके कागज़ पर, और वो भी उसकी पिक्चर क्लिक करके वो भी अपलोड करनी होती है। इसकी डायमेंशंस होती हैं, उसके अकॉर्डिंग ही हमें अपलोड करना होता है, ठीक है। सेकंड पॉइंट आ गया रजिस्ट्रेशन। रजिस्ट्रेशन में क्या है, हमें रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, यानी Licentiate exam हमें आ, मतलब प्रोफाइल क्रिएट करने के बाद हमें रजिस्टर करना होगा कि हाँ जी Licentiate exam के लिए, तो उसकी रजिस्ट्रेशन की भी कुछ फ़ीस है। एग्ज़ाम की एग्ज़ाम जो एग्ज़ाम फ़ीस है वो भी अलग है, यानी कि हर एक सब्जेक्ट की अलग अलग फ़ीस है। रजिस्ट्रेशन फ़ीस समझो कि सात सौ सात सौ है, अभी तो सात सौ है, ठीक है, ये चेंज भी हो सकती है, ठीक है, जब आप वो रजिस्ट्रेशन करोगे तभी आपको पता लगेगा। एग्ज़ाम की फ़ीस है तो वो हो गया, ठीक है। और उसके बाद आ गया स्लॉट बुकिंग। स्लॉट बुकिंग में क्या है कि स्लॉट बुकिंग क्या होता है, स्लॉट बुकिंग होता है एग्ज़ाम की डेट बुकिंग। तो एग्ज़ाम डेट बुकिंग को हम स्लॉट बुकिंग बोलते हैं, ठीक है। पहला हमारा हो गया प्रोफाइल क्रिएशन, उसके बाद हो गया रजिस्ट्रेशन, रजिस्ट्रेशन के बाद हो गया स्लॉट बुकिंग, स्लॉट बुकिंग हमारा एग्ज़ाम डेट बुकिंग हो गया। उसके बाद हमें होता है हॉल टिकट। ये देखो, ये मैंने ये इसको डिटेल में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जो ट्रिपल आई है, जो insurance institute of India है, वो डेट शीट बताता है। डेट शीट में क्या होता है कि उसमें हमें एक होता है कि ये डेट से लेके ये डेट तक का तो हमें वो हमें मतलब एक डेट से लेके दूसरी डेट तक का, ठीक है, तो एक एक डेट टाइम दिया जाता है, ठीक है। तो उसी टाइम में क्या होता है, हमें उसी टाइम में वो रजिस्ट्रेशन करना होता है। अगर मानो इस डेट से लेके इस डेट तक मतलब मैं उसको रजिस्ट्रेशन नहीं कर सका तो क्या होगा, मेरा रजिस्ट्रेशन होगा ही नहीं, ठीक है। तो ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि आप डेट शीट का ध्यान रखना और उसी डेट में आपको रजिस्ट्रेशन कर, कर, करना होगा। और स्लॉट बुकिंग का भी ऐसा एक डेट से लेके, यानी एक डेट से लेके दूसरी डेट तक आपको टाइम दिया जाएगा, ठीक है। उसी उसी टाइम में आपको स्लॉट बुकिंग करनी है, यानी कि एग्जाम की डेट बुकिंग करनी है। सपोज आपकी एग्जाम की डेट बुकिंग अभी नहीं हो सकी, ठीक है, तो आप मिस कर गए एग्जाम, ऐसा समझ लो, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। अभी ये जो डेट है वो कहाँ पे कहाँ से मिलेंगी, या प्रॉपर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, क्या हिसाब है, क्या फीस है, क्या है, जो भी है, तो इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन इस मतलब पूरे इस चैनल में है। इसको इसकी ना मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल रहा हूँ, आपको चाहिए ना तो आप उसमें देख सकते हो कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, स्लॉट बुकिंग क्या है, ठीक है, कैसे है। तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी यहाँ पे पूरी इस चैनल में, डिस्क्रिप्शन में भी मैं डाल रहा हूँ, ठीक है। और जो ये जो एग्जामिनेशन डेट्स है, तो यानी कि जो ये जो डेट्स है ना, जो ट्रिपल आई के द्वारा है, ठीक है, ट्रिपल आई के द्वारा है ना, तो वो भी मैं आ, उसकी भी मैं इस चैनल पे अपलोड करता रहता हूँ, उस पर भी ध्यान रखना। और आप भी खुद भी कोशिश करो कि आप भी उस ट्रिपल आई वेबसाइट को बार बार देखते रहो डेट्स के लिए, डेट की आप डेट शीट वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और उसको उसको आप दिमाग में ध्यान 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 में रखो कि हाँ जी कौन सी डेट कब है और मतलब कब रजिस्ट्रेशन है, कब स्लॉट बुकिंग है, ठीक है। तो जब आप स्लॉट बुकिंग करते हो तो आपकी आपको ऑप्शन आ जाता है हॉल टिकट का। हॉल टिकट क्या है, हॉल टिकट है आपका एडमिट कार्ड हो गया, ठीक है। एडमिट कार्ड मीन्स आपको एग्जाम में बैठने के लिए एक आईडी कार्ड चाहिए, तो वो हो गया आपका, जिसमें आपकी फ़ोटो रहेगी, एग्ज़ाम की इन्फॉर्मेशन रहेगी। और ये हॉल टिकट बहुत ज़रूरी है, अगर एग्ज़ाम में जाते हो तो वो आपको मांगेंगे और आपको वहाँ पे स्टैंप करके साइन करके वापस देंगे आपको वो, ठीक है, क्योंकि हाँ जी आप उसमें बैठे थे। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी licentiate, associate एंड fellowship जो हमारे प्रोफेशनल एग्जामिनेशन के बारे में। अगर कुछ भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप नीचे कमेंट में कर देना, तो मैं डेफिनेटली आपको कमेंट का रिप्लाई करूँगा, ठीक है। और इस वीडियो को ख़त्म करती है यहीं पे। Thank you so much.